स्टार्ट। मुझे संयुक्त राष्ट्र संघ के सहकारी संस्थाओं के अंतर्राष्ट्रीय वर्ष के दौरान भारतीय कृषक उर्वरक सहकारी लिमिटेड द्वारा आयोजित किए जा रहे अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता सम्मेलन का उद्घाटन करते हुए प्रसन्नता हो रही है। यह सम्मेलन जहां एक ओर सामाजिक आर्थिक प्रगति में सहकारी संस्थाओं के योगदान के आकलन का अवसर प्रदान करता है, वहीं उनकी समस्याओं और सीमाओं को पहचान कर उनका समाधान करने का भी अवसर देता है, जिससे इस आंदोलन को मजबूत किया जा सके। मैं इस सम्मेलन में भाग लेने वाले सभी प्रतिनिधियों का स्वागत करती हूँ तथा उनके विचार विमर्श की सफलता की कामना करती हूँ। पैरा। आज जब हम सहकारी संस्थाओं की भूमिका के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए विश्व भर में इस विशेष वर्ष को मना रहे हैं, दुनिया भर में एक बिलियन से अधिक लोग किसी न किसी सहकारी संस्था के सदस्य हैं। केवल भारत में ही लगभग छह लाख सहकारी सोसाइटियों के दो सौ उनचास मिलियन से अधिक सदस्य हैं, जो कि ऋण, उर्वरक, उत्पादन, प्रसंस्करण जैसे विभिन्न प्रकार के कृषि कार्यकलापों तथा आवास निर्माण, डेयरी और कपड़ा जैसे अन्य सेक्टरों में कार्यरत हैं। पैरा। भारत में सहकारिता की चर्चित सफलता इसकी श्वेत क्रांति रही है, जिसने भारत को दुनिया का सबसे बड़ा दुग्ध तथा दुग्ध से बने उत्पादों वाला देश बना दिया। यह आंदोलन वर्ष 1970 में शुरू हुआ था और इसका आधार ग्राम दुग्ध उत्पादक सहकारी संस्थाएं थी। इफ्को, जो इस सम्मेलन के आयोजक हैं, एक ऐसी दूसरी सहकारी संस्था है जो वर्ष उन्नीस में अस्तित्व में आई और विश्व की सबसे बड़ी उर्वरक सहकारी संस्था के रूप में विकसित हुई तथा यह संस्था हमारे देश में उर्वरक की लगभग एक तिहाई मांग को पूरा करती है। भारत की खाद्यान्न में आत्मनिर्भरता प्राप्त करने में इसने प्रमुख भूमिका निभाई है। वास्तव में ग्रामीण ऋणग्रस्तता के समाधान के लिए एक सदी से भी पहले वर्ष 1904 में भारत में पहली औपचारिक सहकारी संस्था की स्थापना हुई थी। इसके बाद आज़ादी के बाद के समय में आर्थिक विकास और लोगों के कल्याण में तीव्रता लाने के साधन के रूप में सहकारिता पर भरोसा किया गया। हमारे पहले प्रधानमंत्री पंडित नेहरू सहकारिता आंदोलन को भारत के हर गांव में एक बुनियादी कार्यकलाप तथा अंततः सहकारिता की सोच को आमजन की सोच बनाना चाहते थे। पैरा। तभी से सहकारी संस्थाओं को ऐसी स्वायत्त, आत्मनिर्भर और लोकतांत्रिक रूप से संचालित संस्थाओं के रूप में संचालन को सुचारू बनाने तथा अपने सदस्यों के प्रति जवाबदेह और राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था में भरपूर योगदान देने के लिए प्रोत्साहन और सहयोग प्रदान करने के लिए कानून और नीतिगत उपाय किए गए हैं। इस दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम हाल ही में संविधान में किया गया संशोधन है, जिसके अंतर्गत सहकारी संस्था के गठन को मौलिक अधिकार बना दिया गया है और इन सहकारी संस्थाओं को सहयोग प्रदान करना राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के रूप में शामिल किया गया था। इसके अलावा उनके स्वायत्त, लोकतांत्रिक तथा जवाबदेह ढंग से संचालन के लिए भी प्रावधान किए गए थे। यद्यपि सहकारी संस्थाओं के कामकाज ने हमारे संविधान में एक स्थान प्राप्त कर लिया है, जिससे विकास और रोजगार पैदा करने में मजबूत इकाइयों की क्षमता में भारत का विश्वास प्रदर्शित होता है, परंतु सहकारी अभियान को ऊर्जा प्रदान करने और उसमें तेजी लाने के लिए बहुत कुछ किया जाना बाकी है।
पैरा। इस सम्मेलन का विषय सहकारी उद्यम बनाए बेहतर दुनिया सहकारी आंदोलन के उस सिद्धांत से लिया गया है जिसमें इसके आर्थिक स्वरूप में लोग बेहतर प्रतिफल प्राप्त करने और अपने समुदायों में पुनर्निवेश द्वारा सामूहिक हित के लिए अपने संसाधनों को एकजुट करते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि लोकतांत्रिक और सदस्यों से संचालित होने के कारण यह सदस्यों व समुदायों की आवश्यकताओं और हितों तथा लाभ अर्जन की जरूरत को संतुलित करने की अपनी क्षमता के कारण दूसरे किस्म के व्यवसायों से अलग है। पैरा। सहकारी संस्थाओं का लक्ष्य इस प्रकार समानता के साथ प्रगति लाना है। समावेशी विकास के लिए ये उपयोगी संस्थाएं बन सकते हैं क्योंकि ये उस प्रमुख भागीदारों किसानों, कृषकों, कारीगरों, हथकरघा बुनकरों, उत्पादकों और महिलाओं की जरूरतों को पूरा करते हैं जिन्हें सहकारी आंदोलन के सहयोग की जरूरत है। सहकारी संस्थाएं औपचारिक अर्थव्यवस्था के क्षेत्र से बाहर रहने वाले हमारे लाखों लोगों को आर्थिक गतिविधियों में शामिल करने का एक संस्थागत तंत्र हो सकता है। पैरा। सहकारी संस्थाओं का यह प्रयास होना चाहिए कि इनमें महिलाओं और युवाओं की अधिक संख्या में भागीदारी हो। सहकारी संस्थाओं के माध्यम से महिलाओं के सशक्तिकरण पर बहुत चर्चा की जाती रही है, परंतु इसे वास्तविकता में परिवर्तित करने के लिए हमें काफी कार्य करना होगा। भारत में स्वयं सहायता समूह परिवर्तन महत्वपूर्ण रहे हैं, परंतु सहकारी महिला संस्थाओं का गठन इस प्रकार से लाभकारी होगा क्योंकि इन्हें महिलाओं की आवश्यकता की बेहतर ढंग से जानकारी होगी और वे उनकी आर्थिक बेहतरी का माध्यम बन सकेगी। अब सहकारी संस्थाओं के बोर्ड में महिला प्रतिनिधि भी होगी क्योंकि इसके लिए तथा समाज के कमजोर वर्गों को भी शामिल करने के लिए संविधान में संशोधन किया गया है। इसी प्रकार युवाओं के मन में सहकारी संस्थाओं का विचार समावेशित किया जाना चाहिए।
शैक्षिक संस्थाओं को अपने संस्थानों में सहकारी संस्थाओं पर पाठ्यक्रम संचालित करने चाहिए ताकि युवा सहकारी आंदोलन की जानकारी प्राप्त कर सकें और उसका मूल्यांकन कर सकें। पैरा। तेजी से वैश्वीकृत हो रही विश्व व्यवस्था में सहकारी संस्थाओं के समक्ष नई जरूरतों के अनुसार कार्य नीति बनाने की चुनौती है। उन्हें बहुराष्ट्रीय और विशाल कॉरपोरेट व्यवसायों से मिलने वाली विश्व स्पर्धा का सामना करने के लिए अपनी प्रमुख खूबी को सुदृढ़ करना होगा, अपनी प्रभावशीलता बढ़ानी होगी और पेशेवर तरीके से कार्य करना होगा। जिस वातावरण में सहकारी संस्थाओं को कार्य करने की जरूरत है उनमें बदलाव आ चुका है, परंतु उनकी प्रासंगिकता और भूमिका वैसी ही है। कुछ सहकारी संस्थाएं पारंपरिक ज्ञान, कला व शिल्प को सहेजने का माध्यम रही है, जो ऐसा कार्य है जिसे समाज उपेक्षित नहीं कर सकता और न ही उसे ऐसा करना चाहिए। स्टॉप।
Thank you. इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि लेटेस्ट वीडियो की जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंच सके। वीडियो को लाइक और डिसलाइक अवश्य करें। कोई सुझाव और प्रश्न हो तो कमेंट बॉक्स में लिखें और वीडियो को अपने फ्रेंड्स और क्लासमेट्स को शेयर करें।